आप सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कर दीजेगा साथ मघंटी को अपसे लाइक कर दीजेगा ताकि आपको लेटेस वीडियो का अपडेट मिलता रहे तो चलिए शुरू करते जानते फटा-फट से सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना होगा डायल पेड में तो यह रहा डायल पेड में जाने के बाद आपको यहां पर डायल करना है या फिर आपको रीसेंट में आया गया वो दिखेगा या कॉंटेक्ट नंबर से भी ले सकते हैं कोई से भी नंबर को आप डायल करके मैं एक्जामपल के लिए मैं यह नंबर दिखा र और उसके बाद आपको यहां से call कर देना है, फिर से मिलाते हैं, तो network not available बता रहे हैं, तो यहां पर नहीं आ रहे हैं, कोई बात नहीं, मैं यहां से switch up करके on कर लेता हूँ, रे स्टार्ट कर लेता हूँ, बाके मैं वीडियो को pause कर देता हूँ, जैसे स्टार्ट होगा, मैं फिर आगे continue करूँगा, तो friends यहां पर network आगे, पहले नहीं आ रहा था, तो मैंने रे स्टार्ट करके on कर ले, आपका भी network इस हुआता है, तो आप ऐसे कर सकते हैं, आपके साम लोड़ी स्पिकर कर दिया हूँ, उसके बाद आपको क्या करना होगा, यहां पर एक option दिखेगा, add call, इस पर क्लिक करना है, और जो दूसरा नमबर है, वो आप डाइल कर सकते हैं, और मैं example के लिए, मैं यही नमबर ले लेता हूँ, और यहां पर merge का option आजाएगा, क्योंकि यह आपका दूसरा नमबर होगा, तो आप इस तरीक से कर सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, हमारा यहां पर लिखा हूँ आगे, conference call is ready, तो इसी प्रकार से आप भी conference call कर सकते हैं, आपका आईवोग की डाउट सारे clear होगा होगा, manage पर क्लिक करेंगे, तो यहां पर जितनी भ तो friends इसी परकार से आप भी conference call कर सकते हैं, आप भी आप ट्राइ कर लिजिए, इस नमबर को dial करके उसके बाद आप किसी को add कर सकते हैं live, तो guys कैसा लगा वीडियो प्लीज कमेंट में जबूर बताएगा, मिलते हैं सब्सक्राइब वीडियो के साथ, अब तक के लिए, नमस आपकार